जो आपकी कमियां थी, जो बार-बार या तो स्लिप हो रहा था डेटा दिमाग से, या आप भूल रहे थे, या ये वो की पॉइंट्स थे जो एग्जाम के हिसाब से बेहद बेहद जरूरी थे, उनको पढ़ने का टाइम है। पीडब्ल्यू के यूट्यूब चैनल पे आपको मिल जाएगी क्या, माइंड मैप सीरीज। उस माइंड मैप सीरीज में हमने पूरे के पूरे चैप्टर को बड़ी मुश्किल से डेढ़ दो घंटे में समेट रखा है और उसमें ऑलमोस्ट पूरी की पूरी एनसीईआरटी के सारे बेहतरीन कंसेप्ट को कवर कर रखा है। मैं तो NEET का फाइनल एग्जाम देने नहीं, मैं तो पीडब्ल्यू का टेस्ट देने जा रहा हूं, वो टेस्ट जो मैं पिछले कई दिनों से लगातार दे रहा था। हेलो रसगुल्ला आर्मी, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे और जी तोड़ मेहनत कर रहे होंगे। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि आपका NEET 24 का एग्जाम के मात्र 15 दिन बचे हुए हैं और ये 15 दिन जो थे, ये 15 दिन जो थे, इनका कैसे उपयोग करना है ताकि हम अपने 100% को NEET के एग्जाम में लगा सके, NEET के एग्जाम में अपना 100% दे सके। ये बात तो फिक्स है कि हर इंसान को जो जो दिन घट रहे होंगे, जो जो NEET का एग्जाम नजदीक आ रहा होगा, अंदर से एक डर लग रहा होगा, क्या होगा, कैसे होगा, क्या रहेगा रिजल्ट, ये डर सबको सता रहा होगा। ये डर सताएगा भी क्योंकि जब कोई आदमी बड़ी शिद्दत के साथ मेहनत करता है, बड़ी शिद्दत के साथ किसी चीज को प्राप्त करना चाहता है, करने की कोशिश करता है, तो उसे थोड़ा सा डर लगता है। लेकिन इस डर के आगे आपको सरेंडर नहीं होना है, ये नहीं करना है कि भैया परिणाम क्या होगा, कैसे होगा, नहीं, आपको बिल्कुल भी इन चीजों से नहीं डरना है, आपको एकदम पॉजिटिव रहना है। अब सवाल था कि सर इन 15 दिन में हम अपने आप को पॉजिटिव कैसे रखेंगे और कैसे हम इन 15 दिन को यूटिलाइज करें ताकि 5 मई को जब NEET का एग्जाम देके आए तो बिल्कुल फक्र से, फक्र से पूरे कॉन्फिडेंस के साथ हम एग्जाम हॉल में जाएं, अपना एग्जाम लिखें। तो बच्चे, सबसे पहली बात आपको ये याद रखनी है कि अब ये 15 दिन जो था, इस 15 दिन में अब आपको वो चैप्टर पे ज्यादा ध्यान नहीं देना है जो पूरे साल आपको समझ में ही नहीं आए। आप जब भी किसी चैप्टर को देखोगे तो आपको ये लगेगा कि कई सारे ऐसे चैप्टर हैं जो पूरे साल कई बार पढ़े, मल्टीपल टाइम्स पढ़े और हमें समझ में नहीं आए, उन चैप्टर्स के क्वेश्चन हमसे बिल्कुल नहीं बन रहे। अरे नहीं बन रहे तो उनको छोड़ दो, अब उनके पीछे पड़ने का टाइम नहीं है। आपको अब पूरे के पूरे चैप्टर के वीडियो लेक्चर देखने का बिल्कुल भी टाइम नहीं है। अब आपके पास क्या टाइम है कि जब आप पूरे साल पढ़ाई कर रहे थे, तो अब आ, जब आप पूरे साल पढ़ाई कर रहे थे तो आपने बनाए थे शॉर्ट नोट्स।
तो अब ये वो टाइम है जिसमें आपको शॉर्ट नोट्स जो थे, इन शॉर्ट नोट्स से पढ़ाई करनी है। इन शॉर्ट नोट्स से क्या करनी है? पढ़ाई करनी है। ये शॉर्ट नोट्स आपने बनाए थे पूरे चैप्टर का वीडियो देखकर उसके क्वेश्चन लगा के, फिर आप इस रिजल्ट पे पहुंचे थे कि ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं इस चैप्टर की, और ये वो चीजें हैं जो मेरे दिमाग से भी निकल सकती है। उन बहुत इंपॉर्टेंट चीजों को आपने शॉर्ट नोट्स में लिखा था। अब ये उन शॉर्ट नोट्स को पढ़ने का टाइम है, क्योंकि यही वो कलेक्शन था जो आपके, जो आपकी कमियां थी, जो बार-बार या तो स्लिप हो रहा था डेटा दिमाग से, या आप भूल रहे थे, या ये वो की पॉइंट्स थे जो एग्जाम के हिसाब से बेहद बेहद जरूरी थे, उनको पढ़ने का टाइम है। लेकिन अब सवाल था, सर शॉर्ट नोट्स तो पढ़ लिए, लेकिन फिर भी अगर हमें पूरे के पूरे चैप्टर का एक क्विक रिव्यू लेना हो तो क्या करें? बेटा क्विक रिव्यू लेना हो तो इसके लिए भी हम पीडब्ल्यू वालों ने बड़ी मेहनत की थी, बड़ी मेहनत की थी। बिल्कुल आप लोगों के यूट्यूब चैनल पे पड़ी होगी माइंड मैप सीरीज, ये लीजिए पीडब्ल्यू वाईटी पे है, पीडब्ल्यू के यूट्यूब चैनल पे आपको मिल जाएगी क्या? माइंड मैप सीरीज। उस माइंड मैप सीरीज में हमने पूरे के पूरे चैप्टर को बड़ी मुश्किल से डेढ़ दो घंटे में समेट रखा है, और उसमें ऑलमोस्ट पूरी की पूरी एनसीईआरटी के सारे बेहतरीन कंसेप्ट को कवर कर रखा है। मतलब, मतलब तरीका यह था कि आपने शॉर्ट नोट्स बना रखे हैं, उस शॉर्ट नोट्स को ढंग से पढ़ें। शॉर्ट नोट्स में कहीं गड़बड़ हो गई या आप और कुछ अच्छा चाह रहे थे तो आप माइंड मैप सीरीज पड़ी हुई है पूरे के पूरे चैप्टर की, आराम से यूट्यूब पे देखिएगा। आप जल्दी जल्दी एक एक घंटे में, डेढ़ डेढ़ घंटे में पूरा का पूरा चैप्टर क्या कर लेंगे, कवर कर लेंगे। अब ये काम पूरा का पूरा कर लिया और अब आपको जरूरत पड़ेगी कि यार हमें थोड़ा सा ये भी चेक करना चाहिए कि मुझे कितना आता है। तो अब ये लास्ट का टाइम जो है ये बेहद इंपॉर्टेंट है बेटा, और वो बेहद इंपॉर्टेंट किस काम के लिए है? पीवाईक्यू के लिए। पिछले पांच छह सालों में, जी हां, पिछले पांच छह सालों में NEET के जो भी क्वेश्चंस आए उन क्वेश्चंस को लगाइएगा, क्योंकि जब इतनी सारी चीजें पढ़ने के बाद जब ये पीवाईक्यू लगाएंगे तो ये वो क्वेश्चन थे जो NEET में पहले आ चुके हैं। तो आप जब इन क्वेश्चन को लगा लेंगे तो आप में कॉन्फिडेंस आएगा कि देखो भैया मेरे को बहुत सारी चीजें आती है, प्रीवियस ईयर में पिछले पांच छह साल में किसी भी टॉपिक से जो क्वेश्चन NEET में पूछे गए हैं मैं उसे आसानी से लगा पा रहा हूं या लगा पा रही हूं। वही वो कॉन्फिडेंस था जो आपको मोटिवेटेड रखेगा कि जब मैंने पिछले सालों में आए हुए सारे क्वेश्चन लगा लिए तो इस 2024 की NEET में आएंगे, मैं उन क्वेश्चंस को भी आसानी से लगा सकता हूं या लगा सकती हूं। ये कॉन्फिडेंस अंदर से आएगा और बस इस कॉन्फिडेंस के लेवल को ही हाई रखना है। ठीक है, आपको कई सारे विचार दिमाग में आएंगे कि फलाना चैप्टर तो छूट गया, फलाना रह गया, आपको ध्यान नहीं देना है, उन पे ध्यान नहीं देना है। आपका फुल फोकस होना चाहिए कि जिस चैप्टर की या जो जो चैप्टर मुझे बहुत अच्छे से आते हैं उनमें कोई भी गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, उनमें कोई भी गड़बड़ घोटाला नहीं होना चाहिए, बस इस पे ध्यान देना है। नेक्स्ट, अगली बात आपको क्या काम करनी है, हम आपके यहां पे करवा रहे हैं टेस्ट। जितने ज्यादा हो सके आपको टेस्ट पेपर जो है वो टेस्ट पेपर देने हैं। जितने ज्यादा हो सके आपको क्या करने बेटा, ये टेस्ट पेपर देने हैं, टेस्ट पेपर देने हैं, क्योंकि ये टेस्ट पेपर ही वो पूरा का पूरा कच्चा चीठा है जो हमें ये बताएगा कि वास्तविकता में पूरे साल हमने कितना सीखा, कौन सा ऐसा चैप्टर था जो हमें बहुत अच्छे से आता है लेकिन फिर भी उसके क्वेश्चंस में हम कंफ्यूज हो गए या वो सवाल हमारा गलत हो गया। वो सारा कच्चा चिट्ठा कहां से पता चलेगा? इन टेस्ट पेपर से पता चलेगा। तो पूरी ईमानदारी के साथ टेस्ट पेपर देना है, इतनी ईमानदारी के साथ देना है कि आप ये मान लेना कि ये टेस्ट पेपर NEET का फाइनल एग्जाम है, तो हर बार आप उस हिसाब से प्रिपेयर होके जाएं कि आप NEET का फाइनल एग्जाम देने जा रहे हैं। इस पेपर को उतना ही सीरियस होके दे ताकि जिस दिन उस 5 मई के दिन जब आप NEET का फाइनल एग्जाम देने जाएंगे तो अंदर से आवाज आएगी कि मैं तो NEET का फाइनल एग्जाम देने नहीं, मैं तो पीडब्ल्यू का टेस्ट देने जा रहा हूं, वो टेस्ट जो मैं पिछले कई दिनों से लगातार दे रहा था। जब ये एक पॉजिटिव वाइब आने लगेगी तो जो एग्जाम हॉल का फोबिया था, जो एग्जाम का फाइनल एग्जाम का डर था, वो डर कहीं ना कहीं कम होगा। और जब डर कम होगा तो आपके अंदर से 100% निकल के आएगा। मतलब एग्जाम हॉल के अंदर जो आती हुई चीजें हम गलत कर रहे थे या बहुत सारी चीजें थी जो स्लिप हो रही थी, कोई फॉर्मूला स्लिप हो रहा था, कोई डेटा जो था वो हम भूल रहे थे, हड़बड़ाहट की वजह से, कॉन्फिडेंस में कमी की वजह से, घबराहट की वजह से, वो प्रॉब्लम हमारे सामने नहीं आएगी। तो ध्यान रखना, ये टेस्ट पेपर भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं आपके कॉन्फिडेंस को बढ़ाने में।
दूसरी बड़ी बात, पेपर दे के आने के बाद हर एक पेपर को घर आके एनालिसिस करना है। एनालिसिस क्या करना है? अरे एनालिसिस ये करना है कि इस टेस्ट पेपर में जो टॉपिक, जो पोर्शन मुझे बहुत अच्छे से आता था, उसका कोई सवाल गलत तो नहीं हुआ। अगर वो गलत हुआ है तो किस चैप्टर के कौन से टॉपिक और सब टॉपिक का वो सवाल है, आपको उसे मार्क करना है और उसे मार्क करके तुरंत के तुरंत रिवाइज करना है, क्योंकि ये वो टॉपिक था जो तुम्हें बहुत अच्छे से आता था। अगर उसके किसी टॉपिक और सब टॉपिक का सवाल गलत हुआ तो कहीं ना कहीं आप उसमें क्या हो गए, कंफ्यूज। तो उसको रिवाइज करना है और यही तो वो डेटा था जो आपके काम आने वाला है, क्योंकि जिस चैप्टर को आप बहुत अच्छे से पढ़ चुके थे, अगर NEET से 10-15 दिन पहले उसमें कंफ्यूजन आ रहा है तो सीधी सी बात है NEET के एग्जाम वाले दिन भी कंफ्यूजन आ सकता है। तो रिवीजन करके उसे अभी के अभी रिजोल्व करना है, रिजोल्व करना है। तो मोटा मोटा बात क्या निकला, मोटा मोटा कंक्लूजन ये निकला कि जो चीज पूरे साल समझ में नहीं आई, जो चैप्टर पूरे साल नहीं हुआ, उनके बैकलॉग को कवर करने में या उन चैप्टर के पीछे एनर्जी खराब करने का कोई मतलब नहीं है। जो चीज तुम्हें बहुत अच्छे से आती है, आप 100% जुट जाओ कि उसका एक भी सवाल गलत नहीं होना चाहिए। उस चीज को जो तुम्हें बहुत अच्छे से आती है, आप उसका 100% अटेम्प्ट करो, उसमें एक्यूरेसी आपकी बहुत अच्छी हो, और उस एक्यूरेसी के लिए आपको क्या काम करना है, उन सारी चीजों को रिवाइज करना है। आप शॉर्ट नोट से रिवाइज कर सकते हैं, आप माइंड मैप सीरीज देख के जल्दी जल्दी पूरे चैप्टर को रिवाइज कर सकते हैं, आप पीवाईक्यू की प्रैक्टिस करके यह पता कर सकते हैं कि मैंने कितना सीखा। साथ ही साथ आपको लगातार ये टेस्ट पेपर देने हैं। इन टेस्ट पेपर से आपको कॉन्फिडेंस भी आएगा और आप अपनी कमियों को भी नोट कर पाएंगे। और याद रहे, हर टेस्ट पेपर को NEET के फाइनल एग्जाम की तरह देना है, ताकि NEET का फाइनल एग्जाम पीडब्ल्यू के टेस्ट पेपर की तरह लगे। तब जाके तुम्हारे अंदर इतना कॉन्फिडेंस आएगा कि तुम ये कहोगे कि कुछ रास्ता लिख देगा, कुछ रास्ता लिख देगा, कुछ मैं लिख दूंगा, कुछ रास्ता लिख देगा, कुछ मैं लिख दूंगा, तुम मुश्किलें लिखते जाओ, मैं मंजिल लिख दूंगा, चाहे कट भी जाए मेरे पर, इस जमीन पर बैठकर मैं आसमान लिख दूंगा, मैं आसमान लिख दूंगा। तो wish you all the best. पूरे कॉन्फिडेंस के साथ पूरी जान लगा के पढ़ाई करनी है गाइस।